हे गाइस, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel Shama's kitchen and vlog. तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी अपना daily night routin कि कितना ज़्यादा बिजी शेड्यूल होता है हम मम्मीज़ का। <laughs> बहुत ज़्यादा बिजी होता है। तो यहाँ पे सबसे पहले ना मैं क्या कर रही हूँ, मैंने ले लिया यहाँ पे आ, कम से कम छः से सात सात सौ ग्राम जो चिकन है वो लिया है मैंने। तो ये मैंने फ्रीज़र में रख दिया था, तो ये जम चुका है। तो मैंने इसमें डाल दिया है पानी और उसके साथ मैंने इसमें सिरका और नमक डाल दिया ताकि इसका जितना भी गंदा है ना वो सब चीज़ सारा साफ़ हो जाए मीन्स। <laughs> तो अब यहाँ पे क्या करने लग गई हूँ, यहाँ पे मैंने चढ़ा दिया एक तरफ चावल। तो मुझे थोड़ा सा ही चावल बनाना था आमना ज़ैनब के लिए, तो इसलिए मैंने इसमें चढ़ा दिया। और यहाँ पे फिर उसके साथ मैं करने लग गई हूँ मुर्गी की कलेजी फ्राई कर रही हूँ, क्योंकि मैंने सोचा कि काम शुरू करने से पहले ना बच्चों को कुछ खाने पीने में लगा दूँ ताकि ये मुझे काम करने दें, क्योंकि बीच बीच में ना ये इतना ज़्यादा डिस्टर्ब करते हैं ना, बहुत ज़्यादा। लेकिन इसके बाद भी कुछ भी नहीं हुआ, इसके बाद भी इन लोगों ने मुझे बहुत डिस्टर्ब किया। तो मैंने यहाँ पे कलेजी डाल दिया, उसके बाद मैंने इसमें सिर्फ डाला है नमक हल्का सा, और उसके साथ साथ मैंने इसमें काली मिर्च और ज़ीरे का भुना हुआ थोड़ा सा पाउडर डाल दिया ताकि थोड़ा सा टेस्ट आ जाए। और फिर उसके बाद मैं इन लोग को दे दूँ और ये मुझे काम करने दे एटलीस्ट। तो एक तरफ कलेजी फ्राई हो रहे थे, उसके बाद मैंने यहाँ पे क्या किया कि चिकन जो थे ना उन्हें अच्छे से वॉश तो पहले ही मैंने डाल दिया था वॉश होने के लिए। और उसमें पता है मेहनत कम लगती है कि हम हाथों से वॉश करना नहीं पड़ता, जब सिरका और नमक डाल देना तो बहुत अच्छे से गंदगी सारी निकल जाती है। फिर मैंने इसमें ना जितने भी पीसेस थे इनमें मैंने कट लगाए फटाफट से। और इसका जो है, मैं आप सोच रहे होंगे मैं चिकन फ्राई, हाँ मैं चिकन फ्राई ही बना रही थी, लेकिन क्या हुआ कि मेरा इरादा तो था चिकन फ्राई बनाने का, पर क्या हुआ वो आगे बताऊंगी। <laughs> अभी बता दूंगी तो फिर कैसे चलेगा। तो यहाँ पे मैंने फटाफट से ना चिकन में कट लगा दिए सारे। फिर उसके बाद एक तरफ कलेजी फ्राई हो चुका था और फिर मैंने इसे वन बाय वन करके निकाल लिया और फिर दोनों बच्चों को दिया ताकि वो थोड़ा सा खाने में बिजी हो जाए और मुझे थोड़ा सा टाइम मिल जाए। और इसे खाने के बाद तो वैसे ही मुझे डिस्टर्ब करने ही वाले हैं। <laughs> उन्हें बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट आ जाता है जब मैं व्लॉग शूट करती हूँ ना, तो बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट आता है दोनों को। मन, उनका मन करता है कि वो पूरा टाइम मेरे साथ किचन में ही स्पेंड करे जब तक मैं किचन में हूँ। तो चलिए यहाँ पे मैरिनेशन कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैरिनेशन के लिए ना मैंने दही का पानी पहले से ही छन्नी में डाल दिया था ताकि पानी जो है सारा निकल जाए। अब यहाँ पे मैंने डाला है लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, काली मिर्च, ज़ीरे का पाउडर और चिकन मसाला, और थोड़ा सा डाला मैंने इसमें गरम मसाला, थोड़ा सा अजवाइन, और इसमें डाल दिया है दो चम्मच मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट। अच्छा, जितनी भी चीज़ें मैंने मसालों में डाली है वो एक छोटे चम्मच से ही डाली है, ठीक है। फिर उसके बाद मैंने इसमें नमक स्वाद अनुसार डाला, उसके साथ साथ मैंने इसमें डाल दिया है आधा छोटा चम्मच काला नमक। उसके बाद मैंने एक नींबू का रस डाला है और दो बड़े चम्मच बेसन, दो बड़े चम्मच मैदा। सारी चीज़ें डालने के बाद मैंने यहाँ पे फूड कलर का इस्तेमाल नहीं किया है, ठीक है। तो इसे मैरिनेट करके कम से कम मैंने इसे एक घंटे के लिए छोड़ दिया था। टाइम बहुत कम था इसलिए एक घंटे से ज़्यादा पॉसिबल नहीं था, इसीलिए आपके पास टाइम है तो आप ज़्यादा देर के लिए भी छोड़ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे एक पैन लिया, उसमें तेल डाला, रिफाइंड ऑयल, और इसको करना है फ्राई फटाफट से, क्योंकि मुझे बस चिकन फ्राई ही बनाना था। मैं इसी पर्पज़ से बना रही थी कि मैं चिकन फ्राई ही बनाऊँ। तो यहाँ पे मैंने फटाफट से चिकन डाले और फ्राई करना शुरू कर दिया। तो ऐसे ही करके मैंने मीडियम फ्लेम पे मैंने इसे फ्राई किया है, पूरा मीडियम फ्लेम पे ही किया है। और एक चीज़ और कि आप चाहें ना तो यहाँ पे आप फूड कलर भी यूज़ कर सकते हैं, आपकी अपनी मर्ज़ी है, लेकिन मैंने नहीं किया। ये ये इतने ज़्यादा जूसी बने थे ना चिकन फ्राई कि बहुत ही ज़्यादा। जब मैंने चिकन फ्राई सारा कर लिया ना तो आमना ज़ैनब तो पहले ही लेग पीस लेकर शुरू हो गई थी। <laughs> तो जब चिकन फ्राई हो गए ना तो फिर मैंने सोचा कि कुछ और किया जाए, मतलब इसके साथ कुछ छेड़खानी की जाए। तो इसीलिए मैंने क्या किया, यहाँ पे ले लिया एक प्लेट, प्लेट के साथ कुछ लेना है और <laughs> तो यहाँ पे मैंने ले लिया है पंद्रह से बीस काजू, एक हरी मिर्च और मुट्ठी भर धनिया। अब इन सभी को ना मैंने दूध के साथ पीस के एक पेस्ट बना लिया, ठीक है। अब दूसरी तरफ जो है मम्मी ने रख दिया है दूध उबलने के लिए, और फिर उसके बाद जिस ऑयल में हमने चिकन फ्राई किया था उसमें से एक्स्ट्रा ऑयल निकाल के और जितने में हमारी ग्रेवी बन जाए उतना ऑयल रखना है। उसके बाद उसमें डाल देना है हमने जो काजू का पेस्ट बनाया ना वो डाल देना है। तो और उसके बाद जो हमने पीसा था ना मसाला और जो लगा हुआ है ना उसे पानी डालकर आप लोग निकाल लीजिएगा। फिर इसे ना अच्छे से भुनना है फटाफट फटाफट फटाफट। <laughs> बस इसमें थोड़ा सा क्या जाएगा, इसमें ना मैंने डाल दिया है दो बड़े चम्मच दही। तो ये घर की जमी हुई दही थी इसलिए खट्टी नहीं थी, तो खट्टी मत डालिएगा तो ही अच्छा होगा, लेकिन इसे ज़रूर बनाइएगा। ये बहुत लजीज creamy chicken fry जो होता है ना बिल्कुल वैसा बना था, बहुत अमेजिंग, मतलब बहुत अच्छा। <laughs> अब इसके साथ मैंने यहाँ पे डाल दिया थोड़ा सा नमक, ताकि ग्रेवी में भी नमक होना चाहिए, हमने चिकन फ्राई में तो डाला ही था। अब यहाँ पे डाल दिया है मैंने काली मिर्च ज़ीरे का भुना हुआ पाउडर, और इसे अच्छे से ना हम भून लेंगे। अगर आप चाहें, अगर चिपक रहा हो ना तो आप थोड़ा थोड़ा पानी डालकर भी इसे अच्छे से भून लीजिएगा। उसके बाद जब इसका हल्का हल्का ऑयल छूटने लग गया तो मैंने यहाँ पे दो चम्मच जो है अपनी घर की जमी हुई मलाई डाल दी है। आप चाहें तो अमूल की फ्रेश क्रीम भी डाल सकते हैं, या फिर इसके अलावा अगर क्रीम भी ना हो तो आप मक्खन भी यूज़ कर सकते हैं।
इसे भूनने के बाद जब ऑयल बिल्कुल छूट जाए, ऊपर ऊपर आ जाए, तब आपने चिकन के पीसेस इसमें डालने हैं और उसके बाद जब इसका फ्लेवर आएगा ना, बहुत बेहतरीन आने वाला है। creamy chicken fry जो होने वाला है ना, बहुत मज़ेदार। ठीक है तो अब इसे फटाफट से मिक्स कर लीजिए और मिक्स करने के बाद इसे लो फ्लेम पे कम से कम पाँच से सात मिनट के लिए ना ढक करके हम छोड़ देंगे ताकि चिकन के अंदर ना इस क्रीम का जो हमने ग्रेवी बनाई है ना, उसका टेक्सचर आ जाए और बहुत ही मज़ेदार हो जाएगा ये, ताकि इन दोनों का <laughs> बस इन दोनों का टेस्ट एक दूसरे में आ जाए, बस ढक करके छोड़ दीजिए। अब यहाँ पे जो आटा देख रहे हैं ना, आप सोच रहे होंगे ये कैसा आटा है, ग्रीन ग्रीन सा, तो मैं बता रही हूँ मेरे पास जो रात का पालक और पनीर की जो सब्ज़ी बची थी ना, वो ऐसे तो ख़त्म होने वाली नहीं थी, तो इसलिए मैंने उसे आटे में गूंद लिया। अब देखिए यहाँ पे मैं आपको दिखाती हूँ, पाँच सात मिनट हो चुके थे। तो जब मैंने इसे खोल कर देखा ना, इसकी इतनी अच्छी खुशबू आ रही थी ना, बहुत बेहतरीन सी खुशबू आ रही थी। फिर इसे अलट पलट कर दिया ताकि नीचे से चिपके नहीं। वैसे नीचे से चिपक भी नहीं रहा था, ये इतना ज़्यादा बहुत क्रीमी हो रहा था। उसके बाद मैंने इसे थोड़ा सा फ्लेवर और बढ़ाने के लिए मैंने इसमें थोड़ा सा धनिया डाल दिया। धनिया डालने के बाद इसे फिर से मिक्स कर लेना है। मिक्स करके अब देखिए, ये दिखने में ही इतना प्यारा लग रहा था ना, इतना खुशबूदार, इतना बेहतरीन था कि बस गर्मा गर्म रोटी की देरी थी। <laughs> फिर तो या फिर नान मिल जाए, बस मज़ा ही आ जाने वाला है। मेरे बच्चों को तो इतना मज़ा आया इसे खाने के बाद कि वो तो बोल रहे थे मम्मा और खाना है, और खाना है, और खाना है, ज़्यादा क्यों नहीं बनाया। और घर में भी सबको बहुत पसंद आया। तो बस इतनी सी रेसिपी थी ये, थोड़ी सी तिगड़म करके ना हम कुछ और अच्छा सा बना सकते हैं, है नहीं। तो यहाँ पे मेरी ये जो चिकन फ्राई वाली रेसिपी थी बहुत अच्छे से बनकर तैयार हो गई थी। उसके बाद क्या था, उसके बाद काम ख़त्म होने का तो नाम लेते ही नहीं, मतलब एक काम ख़त्म हो तो दूसरा पहले ही तैयार खड़ा रहता है, जी हाँ मुझे कर लो अब। <laughs> तो यहाँ पे मैंने आटा तो गूंद लिया था। अच्छा, तो मैंने जो वो आटे का आटे का जो शॉर्ट आपको दिखाया कि वो पता है क्या हो गया, वो गड़बड़ हो गई जब मैं वीडियो जो एडिटिंग कर रही थी ना, तो उस टाइम पे मुझसे मिस्टेक हो गई कि मैंने आटा गूंदा हुआ पहले दिखा दिया और जिस चीज़ का गूंदा उसे बाद में, तो गड़बड़ हो गई। अब क्या करें, अब आप तो समझ गए ना। तो यहाँ पे ना मैं फिर पड़ा पराठे बनाने लग गई थी। तो यहाँ पे मैंने नॉर्मल, जैसे हम नॉर्मल पराठा बनाते हैं, मैंने वैसे ही बनाया, कोई ताम झाम करके नहीं बनाया। वैसे तो मेरा लच्छा पराठा बनाने का बड़ा ही मन था, लेकिन टाइम इतना कम था ना, और फिर बच्चों के साथ सारी चीज़ें करना बहुत मुश्किल हो जाता है, क्योंकि बीच बीच में बच्चे इतना ज़्यादा डिस्टर्ब करते हैं, उनको कभी कुछ चाहिए होता है, कभी कुछ चाहिए होता है, उन्हें हर चीज़ में लगाना और फिर उनका ध्यान रखना और फिर काम को भी देखना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है मेरे लिए। मेरे लिए क्या सारी मॉम्स के लिए होता होगा। तो, तो बच्चों से पहले तो सब चीज़ बहुत ईजी चलता है, लेकिन बच्चे होने के बाद ना भैया बहुत प्रॉब्लम हो जाती है यार, इतनी ज़्यादा वो हो जाती है ना, बहुत ज़्यादा छोटे छोटे काम में ना जो कम समय में हो जाते थे पहले, वो अब तो ऐसा लगता है कि पूरा पूरा दिन जो है वो काम में ही निकल जाता है। <laughs> ऐसा होता है ना, आपके साथ भी ऐसा होगा, मेरे साथ तो हमेशा ही ऐसे होता है। तो यहाँ पे मैंने नॉर्मल पराठा ही बनाया।
तो सबके लिए मैंने ज़्यादा पराठे नहीं बनाए थे, लेकिन फिर भी ऐसा लग रहा था ना यार कितना काम है, काम ख़त्म क्यों नहीं हो रहा। और फिर भी ये चलता रहता है माइंड में, जब हम कोई काम करते हैं ना तो हमारे माइंड में ये चलता रहता है अभी इसके बाद ये वाला काम भी निपटाना है, वो वाला काम भी निपटाना है। और करते करते कैसे हमारी रात सुबह शाम सब बीतती है ना, कुछ पता नहीं चलता। हम लेडीज़ों का क्या होता है कि हद से ज़्यादा टाइम जो है वो किचन में जाता है, उसके बाद बच्चों में जाता है और अपने लिए तो बिल्कुल भी टाइम नहीं मिलता है। तो यहाँ पे मेरे जो पराठे थे वो गर्मा गर्म पराठे मैं बनाने लग गई थी और उसके साथ साथ ना बच्चे उधर खेल भी रहे थे। फिर उसके बाद बीच में पता है क्या हुआ था, पराठे बनाते बनाते ही ना ज़ैनब से दूध गिर गया था, फिर मैंने उसे डांटा भी इस चीज़ के लिए और फिर वो भी एक काम पड़ गया। तो इस तरीके से मैं हर चीज़ तो शूट नहीं कर पाती हूँ, जितना हो पाता है उतना ही दिखाती हूँ, उतना ही बहुत हो जाता है। लेकिन उसके बीच में भी जितना आप लोग देखते हैं ना, उसके बीच में भी बहुत सारी चीज़ें हो जाती है जो छोड़ छोड़ के ना उन उन सारी चीज़ों को भी डील करना पड़ता है। <laughs> तो ऐसा हमेशा चलता रहता है और रोज़ का यही रहता है, रोज़ डेली का, मतलब कोई भी दिन ऐसा नहीं होता जिस दिन हम फ्री रह सके, है ना। तो सारी इंडियंस मॉम जो होती है ना वो हमेशा ऐसी होती हैं। जेंट्स का सही होता है कि संडे के दिन उनकी तो छुट्टी भी होती है, लेकिन हमारा तो संडे के दिन और एक्स्ट्रा काम पड़ जाता है। <laughs> तो हमें तो कभी छुट्टी मिल ही नहीं सकती है, पता नहीं कब मिलेगी, क्योंकि हमारे पास इतने सारे काम होते हैं और फिर जब आदत पड़ जाती है तो खुद को ही नहीं अच्छा लगता और माइंड में चलता रहता है जब तक काम निपट नहीं जाते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक एक करके इसी तरीके से सारा काम किया और उधर आमना ज़ैनब को खेलने में लगाया, चीज़ दिया, टीवी चला के दिया। ऐसे ऐसे करके मुझे काम करना पड़ता है ताकि वो मुझे थोड़ा थोड़ा सा डिस्टर्ब करे, लेकिन वो डिस्टर्ब करते ना उसकी भी आदत हो जाती है हमें। <laughs> ये सारी चीज़ें चलती रहती हैं। तो यहाँ पे मेरे सारे पराठे जो है वो बनकर हो गए थे तैयार। फिर उसके बाद यहाँ पे सफाई भी करनी बहुत ज़रूरी है। अगर सारा काम करते रहो और किचन फैलता रहता है ना तो लास्ट में बहुत ज़्यादा फैल जाता है। और आटा मैंने बचा लिया था क्योंकि रोटियाँ बहुत ज़्यादा हो गई थी और उसे फिर मैंने फ्रीज़र में स्टोर कर दिया, फ्रीज़र में नहीं सॉरी फ्रिज में। फिर उसके बाद मैंने यहाँ पे पहले तो नीट एंड क्लीन किया, क्योंकि काम के साथ साथ अगर हम सफाई भी करते रहे ना तो लास्ट में क्या होता है कि इतना ज़्यादा ना फैलावा नहीं होता है और साथ के साथ ना हम साफ़ सफाई भी करते रहे तो ज़्यादा बेटर होता है, फैलता नहीं है और गंदगी ज़्यादा होती भी नहीं है। इसीलिए ना मैं आ, मम्मी भी बोलती है हमेशा, शुरू से ही मेरी मम्मी ये बोलती हैं कि जब भी काम करो ना तो अगर हल्का हल्का सामान फैलता जा रहा है तो उसे साथ के साथ समेटते भी चले जाओ ताकि काम ज़्यादा बढ़े नहीं। तो इसी तरीके से मैंने क्या किया कि मेरा सा, सालन तो बन गया था और उसके बाद मैंने पराठा वगैरह सब चीज़ें बना ली थी।
और फिर जो हल्का फुल्का जो मेरा साफ़ सफाई का था, ऐसे तो ज़्यादा गंदा नहीं हुआ था किचन, लेकिन फिर भी मैंने सारा एकदम से साफ़ कर दिया। और फिर तभी पापा भी आ गए, पापा सामान लेकर आ गए थे दलिया वगैरह, तो उनके लिए मुझे बनाना था सुबह के लिए, क्योंकि पापा सुबह बहुत जल्दी जाते हैं, एकदम अर्ली मॉर्निंग जाते हैं, तो इतना टाइम नहीं होता कि मैं मॉर्निंग में बना पाऊँ, तो इसीलिए मैंने उनके लिए रात को ही दलिया बनाना होता है मुझे। तो मैंने यहाँ पे दलिया लिया है और दलिए को बस ऐसे ही बनाऊंगी, ज़्यादा कुछ नहीं करना मुझे। थोड़ा सा दलिया लेके उसे मैं थोड़ा सा पाँच सात मिनट के लिए भून लूँगी ताकि उसमें उसका टेस्ट थोड़ा अच्छा आए, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने हल्का सा दलिया दलिया को भून लिया है। उसके बाद मैंने इसे दूध में बनाया, अमूल दूध में फुल क्रीम का। और पापा को शुगर की प्रॉब्लम है इसलिए वो मीठा नहीं लेते हैं, तो यहाँ पे मैं चीनी का भी इस्तेमाल नहीं करूँगी। तो बस मैंने कहा ना कि एक काम ख़त्म होता नहीं है और दूसरा पहले ही आ जाता है। <laughs> तो यही होता है हमारे साथ कि काम ख़त्म होते होते ही दूसरा काम आ जाता है। मैं सोचती हूँ कि अब मेरा काम ख़त्म, अब ख़त्म, लेकिन ख़त्म होता ही नहीं है। सोते सोते टाइम तक कुछ ना कुछ करना ही होता है बच्चों के साथ साथ। तो यहाँ पे ना मैंने थोड़ा सा दलिया लिया है, क्योंकि दलिया फिर जब ठंडा होने लग जाता है तो गाढ़ा हो जाता है ना, तो दूध की कमी हो जाती है। तो इसीलिए ना मैंने दो थैली दूध में, एक किलो दूध था, तो उसमें मैंने थोड़ा सा दलिया यहाँ पे पकने के लिए छोड़ दिया। जब दूध में उबाल आ गया तब उसके बाद मैंने इसे लो फ्लेम पे पकने के लिए छोड़ दिया। तो यहाँ पे लो फ्लेम पे मैंने रख दिया। उसके साथ साथ यहाँ पे थोड़े से बर्तन भी हो गए थे, तो मैंने सोचा कि जब तक दलिया बन ही रहा है तो मैं बर्तन धो धा के एकदम निपटा लूँ, क्योंकि किचन में ना सारी चीज़ें अगर बर्तन वगैरह सब चीज़ किचन फैला हुआ होता है ना तो मुझे बिल्कुल भी नहीं पसंद। मुझे ऐसा लगता है ना जब किचन फैला होता है ना तो मुझे ऐसा लगता है कि पूरा घर कितना फैला हुआ है, और किचन वही एकदम नीट एंड क्लीन रहता है ना, साफ़ सुथरा एकदम सिमटा हुआ, तो बहुत हल्का हल्का फील होता है <laughs> क्योंकि हमारा तो घर ही किचन होता है। <laughs> तो यहाँ पे मैं बर्तन भी धो रही थी साथ साथ, और दलिया भी रख दिया था मैंने बनने के लिए, क्योंकि दलिया बनने में तो टाइम लगता है, गलने में बहुत टाइम लगता है, और बिल्कुल गल जाए तो ज़्यादा अच्छा होता है। फिर उसके बाद मैंने सारा सिंक विंक और ये सारी चीज़ें, ये भी मुझे बहुत साफ़ सुथरा चाहिए होता है। साफ़ सुथरा होता है ना तभी मुझे बहुत अच्छा लगता है। रोज़ डेली का ये होता है कि जितनी बार मैं बर्तन धोती हूँ ना उतनी बार मुझे सिंक और ये सारी चीज़ें धोनी होती है, क्योंकि ये ज़रा सा भी गंदा होता है ना तो मुझे बिल्कुल भी नहीं अच्छा लगता, बिल्कुल भी। तो इसीलिए यहाँ पे मैं सारी चीज़ें फटाफट धो भी रही थी और धीरे धीरे काम निपट भी रहे थे और काम बढ़ भी रहे थे, काम आ भी रहे थे। <laughs> ऐसे ही चलता रहता है। तो ऑलमोस्ट मेरे बर्तन भी धुल चुके थे। फिर मैंने सारा साफ़ सुथरा कर लिया। उसके बाद जब देखा तो सारी बोतलें भी खाली पड़ी हुई थी।
फिर क्या, फिर बैठ गई मैं बोतलें भरने के लिए कि जब खाना खाने बैठूँ तो बोतलें भरी नहीं होती तो बहुत दिमाग ख़राब होता है। <laughs> तो यहाँ पे सारी बोतलें भरी और बोतल भरते भरते फिर उसके बाद जब देखा दलिया देखने गई तो दलिया मेरा जो है वो गल कर एकदम तैयार हो गया था। लो फ्लेम पे छोड़ दिया, झंझट भी नहीं हुआ, फटाफट से बन भी गया। तो यहाँ पे बिल्कुल अच्छे से गल गया था। तो चीनी तो मुझे डालनी नहीं थी और ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं रखना था क्योंकि ठंडा होगा तो वैसे ही गाढ़ा हो जाएगा। तो यहाँ पे शुगर फ्री मैंने इसमें डाल दिया था थोड़ा ताकि हल्का सा मीठा हो जाए कि पापा ईज़िली खा ले। तो यहाँ पे मैंने शुगर फ्री का इस्तेमाल किया। अगर आप बनाएं तो चीनी डाल दीजिएगा। उसके बाद दलिया बन गया था, फिर मैंने इसे ढक करके ठंडा होने के लिए रख दिया। अब यहाँ पे पापा के खाने का टाइम हो गया था तो मम्मी ने फ़िश बनाया था, तो इसकी रेसिपी मैं नहीं डाल पाई क्योंकि इतना ज़्यादा बिजी थी ना, बहुत ज़्यादा। तो उसे गर्म होने के लिए रख दिया। उसके साथ साथ आमना और ज़ैनब को भी काफ़ी भूख लग गई थी। तो फिर मैंने यहाँ पे नट्स एंड सीड्स होते हैं ना खाने के बच्चों के, तो मैंने सोचा कि खाना खिलाने से पहले मैं अक्सर ये खिला दिया करती हूँ, फिर लेट नाइट सोते हैं वो लोग, तो सोने से पहले मैं उन्हें खाना खिलाती हूँ ताकि अच्छी नींद आए। और ये जो आप लोग देख रहे हैं ये मटर और ये चूरा, जिसे पोहा भी बोला जाता है, तो अक्सर ना ये ठंड के टाइम पे हमारे घर में मटर और चूरा ज़रूर खाते हैं। ये बहुत ही बहुत मज़ेदार होता है, बहुत मज़ा आता है इसे खाने में, गरम गरम, और बहुत मज़ा आता है। इंशाल्लाह मैं इसकी रेसिपी भी ज़रूर डालूँगी। ये इतना इजी भी होता है और बहुत मज़ा आता है खाने में, मतलब टाइम पास करना हो ना तो <laughs> बस इसे ही खा लो। तो यहाँ पे ये भी तैयार हो गया था। ये मैं ले गई थी दस्तरखान पे जब पापा खाना खाने गए तो मम्मी के लिए। फिर यहाँ पे मैंने आमना और ज़ैनब के भी खाने का इंतज़ाम किया क्योंकि उन्हें इतनी तेज़ भूख लग रही थी ना, और भूख जब ज़्यादा बढ़ जाती है ना उनकी तो बड़ी बदमाशियाँ करते हैं और फिर मुझे बड़ी बहुत ज़्यादा तंग करते हैं। <laughs> तो यहाँ पे मैं उनका भी खाना लेके जा रही हूँ और पापा के लिए भी खाना लगा दिया है। तो यहाँ पे पापा खाना खा रहे हैं और मम्मी ये चूरा खाने के लिए बैठी हैं। तो बस ऐसे ही करते करते ना बस काम मेरे ख़त्म हो रहे थे बस धीरे धीरे। फिर उसके बाद मैं यहाँ पे लग गई थी इन्हें खिलाने के लिए। तो ये बैठ के बिल्कुल भी नहीं खाते हैं, बहुत तंग करते हैं, इसलिए मैंने इस तरीके से लिटा करके फ़ोन दिखा कर खिलाती हूँ तो ये आराम से खा लेते हैं, मुझे तंग नहीं करते हैं। और फिर इनको खिलाने में भी कम से कम मुझे आधा पौन घंटा लग जाता है। ये इतना टाइम लगाते हैं ना, एकदम एकदम खेल वेल के ऐसे खाते हैं, आराम से नहीं खाते हैं। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को लाइक शेयर नहीं किया ना तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन पे प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी सारी वीडियोस आप तक पहुंचती रहे। और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि मेरा नाइट का डेली रूटीन आपको कैसा लगा। और अब फाइनल देखें कि मेरा किचन हो गया है बिल्कुल साफ़ सुथरा, और मुझे इतनी खुशी हो रही थी ना, बहुत खुशी होती है जब किचन मेरा साफ़ सुथरा हो जाता है, सारे काम मेरे ख़त्म हो गए। तो अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।